तो हेलो गाइस, कैसे हो भाई आप सारे लोग। अब भाई यहाँ पे जो था नया साल लग गया है और हैप्पी न्यू ईयर भाई हर किसी बंदे को। अब भाई हम तो देखो मिडिल क्लास लोग हैं भाई, लोअर मिडिल क्लास कह लो, मिडिल मिडिल क्लास कह लो, ठीक है। हमारे लिए जो था भाई हर साल एक ही जैसा रहता है भाई, ना कोई हमारे पास लड़की है बात करने के लिए, ना हमारे स्कूल में अच्छे नंबर आते हैं, ना हमें कॉलेज वाले जो होता है मतलब कॉलेज में भी अच्छे नंबर नहीं आते हैं, ना हमारी जो होता है जॉब लगती है। तो हमारे लिए जो था भाई हर साल एक ही तरह का जो होता रहता है। अब यहाँ पे एक चीज़ है भाई जिसकी वजह से जो होता है हम लोग अपनी लाइफ की सारी प्रॉब्लम अवॉइड कर सकते हैं, और वो है भाई गेमिंग। तो आप लोगों के लिए जो था भाई लेकर आ गया हूँ best gaming laptop under 60,000, वो भी 2024 के अंदर, मतलब 2024 जनवरी के महीने के अंदर। तो यहाँ पे जो था भाई लैपटॉप बताने वाला हूँ, वीडियो को जो था बिल्कुल एंड तक देखना अगर तुम लोग भी जो था फेवरेट जो तुम्हारे गेम्स हैं उनको चलाना चाहते हो, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, जल्दी से वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस बात करते हैं यहाँ पे क्राइटेरिया की, मतलब साठ हज़ार रुपये लेकर जिम में निकलोगे तो किस टाइप की तुम्हें ओवरऑल स्पेक्स जो है यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी। तो सीपीयू में जो था भाई आपको सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड देखने के लिए मिल जाएगा, और यहाँ पे कुछ लैपटॉप के अंदर आपको एट कोर सिक्सटीन थ्रेड भी देखने के लिए मिल जाएगा। अब देखो साठ हज़ार के अंदर जितने भी गेमिंग लैपटॉप है उनके अंदर आपको अच्छे खासे मतलब हैवी एंड लेवल के जो सीपीयूज होते हैं ना वो देखने के लिए जो है मिल जाएंगे। ग्राफिक कार्ड की बात करो तो भाई RTX 3050 जो होता है मेन ग्राफिक कार्ड है इस बजट के अंदर। अब यहाँ पे मे भी ये हो सकता है तुम्हें डिफरेंट टीजीपी देखने के लिए मिले। टीजीपी का मतलब ये है कि भाई कोई ग्राफिक कार्ड जो होता है फोर्टी फाइव what की टीजीपी के साथ होगा, कोई ग्राफिक कार्ड जो होता है भाई सेवेंटी फाइव के साथ होगा, और कोई ग्राफिक कार्ड जो है एट्टी फाइव what की टीजीपी के साथ होगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ भाई, सिक्सटीन फिफ्टी और RTX 2050 के साथ जो होता है मत जाना, वो जो ग्राफिक कार्ड है भाई बिल्कुल बर्बाद है आज के टाइम में, उनको लेना कम से कम भाई थर्टी फिफ्टी को जो होता है सेलेक्ट करो, वो जो होता है बेटर चॉइस है। बात करते हैं यहाँ पे रैम की, एट जीबी की रैम देखने के लिए मिल जाएगी और पाँच सौ बारह जीबी की M dot two S S D जो था आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और ये जो था भाई मेन स्पेक्स हैं जो तुम्हें इस बजट में देखने के लिए मिलेंगी, इससे नीचे जो था भाई बिल्कुल भी मत लेना। अगर तुम्हें दुकानदार जो था भाई पागल बना रहा है तो भाई उसे कह देना मैंने मनीष भाई की वीडियो देखी, उन्होंने बोला भाई थर्टी फिफ्टी वाला लैपटॉप ही जो था हम लेंगे, उनकी बातों में बिल्कुल मत आना, जो मैंने बोला भाई उसको जो था फॉलो करो। अब यहाँ पे दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट लैपटॉप से, और जो फर्स्ट लैपटॉप है वो आता है भाई MSI की तरफ से, MSI G F sixty three thin. Pricing जो था भाई फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, और ये लैपटॉप जो था भाई आपको Amazon पे देखने के लिए मिल जाएगा। अब सबसे पहले जो था भाई मैं आपको इसकी स्पेक्स बता दूं, उसके बाद जो था एक्सप्लेन करूंगा इस लैपटॉप के बारे में। तो सीपीयू में जो था भाई यहाँ पे मिलता है हमें I five eleven generation eleven two six zero H, six core twelve thread का सीपीयू है, फोर पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का टर्बो क्लॉक है। अब देखो ये जो सीपीयू है ना, इसके अंदर सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड मिलते हैं, जिसके ऊपर जो है भाई तुम लोग अच्छे मतलब बहुत अच्छे लेवल की एडिटिंग कर सकते हो। इनफैक्ट यहाँ पे तुम लोग स्ट्रीमिंग कर सकते हो और गेमिंग जो होता है कर ही सकते हो। तो यहाँ पे जितनी भी तुम्हारे गेम्स हैं उनको हैंडल कर लेगा, और अगर तुम लोग हाई रिफ्रेश रेट गेमिंग करने वाले हो, उसको भी जो है हैंडल कर लेगा। देखो सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड जो होता है ना आज के टाइम में रिकमेंडेड है अगर आप हाई रिफ्रेश रेट गेमिंग करते हो। अगर सिक्सटी एफ पी एस गेमिंग करते हो ना तो उसके लिए फोर कोर एट थ्रेड में भी जो होता है काम हो जाता है, पर अगर तुम हाई रिफ्रेश रेट करते हो ना तो भाई हमको ज़्यादा थ्रेड जो होता है मतलब उनकी ज़रूरत होती है। और यहाँ पे तुम लोग टू के थ्री के रेंडरिंग एडिटिंग जो भी करने वाले हो भाई उसको ईजिली जो होता है ये सीपीयू हैंडल कर लेगा। तो ग्राफिक कार्ड में जो था भाई आरटीएक्स लगा हुआ है, R T X thirty fifty G D D R six, चार जी बी की जो है वीडियो रैम है और फोर्टी फाइव what की टी जी पी है। अब यहाँ पे ये जो लैपटॉप है 45 वाट की टीजीपी के साथ आता है, जो थोड़ी सी कम है। अगर तुम बाकी लैपटॉप चेक करोगे ना तो उनके अंदर 75 वाट और 85 वाट तक की टीजीपी भी हमें देखने के लिए मिलती है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि भाई इसके अंदर गेम चलेंगे नहीं। ये जो ग्राफिक कार्ड है ना, ये तुम्हें 1650 और 2050 से जो था बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस होता है डिलीवर करके देगा। और यहाँ पे तुम लोग DLSS को भी जो है यूज़ कर सकते हो, मतलब थोड़े मतलब तुम्हें FPS जो है थोड़ा बेटर देखने के लिए मिलेगा अगर तुम DLSS को जो है यूज़ करोगे। बात करते हैं रैम की, तो यहाँ पे सोलह जीबी रैम जो है लगी हुई है, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड है, सिक्सटी फोर जीबी तक जो है अपग्रेडेबल है, पाँच सौ बारह जीबी की M dot two S S D जो हमें देखने के लिए मिलती है। और डिस्प्ले की बात करूँ तो भाई ten eighty P one forty four hertz I P S display है, तो हाई रिफ्रेश रेट गेमिंग यहाँ पे कर सकते हो। वन फोर्टी फोर हर्ट्स का जो है रिफ्रेश रेट हमें देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे हमें I P S भी दे रखा है, तो भाई अगर तुम कलर्स का काम करने वाले हो, कलर ग्रेडिंग करने वाले हो, फोटोशॉप करने वाले हो, मतलब जितने भी कलर कलर रिगार्डिंग काम है ना, उन सबको जो है भाई अच्छी तरह से यहाँ पे कर सकते हो। तो विंडो इलेवन होम जो है दे रखी है। और बैटरी की बात करूँ तो भाई सिक्स आवर्स की बैटरी लाइफ है, जो मैंने अपने सूत्रों से पता करा लगभग चार साढ़े चार घंटे का बैटरी बैकअप देगी। अब देखो हर कंपनी बोलती है भाई हमारे लैपटॉप की बैटरी छः घंटे की है, सात घंटे की है, पर हम लोग जो होता है भाई हमें रियलिटी पता होती है कि बैटरी कितनी लंबी जो होता है चलेगी, ठीक है। तो चार से साढ़े चार घंटे का बैटरी बैकअप देखने के लिए मिलेगा। और लास्ट बट not least भाई एडिशनल फीचर्स में जो है बैकलिट कीबोर्ड देखने के लिए मिलता है, और यहाँ पे सिंगल रेड बैकलिट है, ठीक है। तो ये लैपटॉप जो था भाई डिसेंट फीचर्स के साथ जो था लोडेड है, और इसका प्राइस भी जो था काफ़ी कम है, मतलब फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड जो था आता है अमेजोन पे। और अगर तुम लोग जो था इसको कार्ड से परचेस करोगे ना तो अराउंड में फिफ्टी टू या फिफ्टी थ्री तक का पड़ जाएगा। तो तुम लोग जो था भाई इस लैपटॉप को चेकआउट कर सकते हो, सभी लैपटॉप के लिंक जो था नीचे दे रखे हैं। तो यार यहाँ पे जो होता है ना, मेरा एक टेलीग्राम ग्रुप है, तुम लोग चाहो तो भाई ज्वाइन कर सकते हो, और मैं बोलूँगा भाई ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पे जितने भी लैपटॉप के लिंक होते हैं ना वो सारे के सारे जो है मैं भेज देता हूँ। अगर मान के चलो तुमसे कोई वीडियो मिस हो जाती है और तुम्हें जो होता है भाई मतलब बजट के अकॉर्डिंग तुम्हें लैपटॉप चाहिए, तो भाई वहाँ पे तुम मेरे को मैसेज भी कर सकते हो। और मैंने ग्रुप बना रखा भाई, वहाँ पे ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मैं हर एक दो दिन के अंदर अंदर जैसे वीडियो आती है ना उसके जितने भी लिंक्स होते हैं पहले ही भेज देता हूँ, तो ध्यान से होता है भाई ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं हमारे दूसरे लैपटॉप की, और जो दूसरा लैपटॉप है यार वो आता है आसूस की तरफ से, आसूस टफ गेमिंग। प्राइसिंग जो था भाई फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ है। और ये जो लैपटॉप है भाई टफ सीरीज का लैपटॉप है। अब जिन लोगों को नहीं पता भाई टफ सीरीज जो था आसूस ने बजट के अंदर निकाल रखी है, मतलब जो इनकी मेन सीरीज है भाई वो आरओजी होती है, पर आरओजी की दिक्कत ये कि वो बहुत महंगी होती है, तो भाई इन लोगों ने टफ जो होता है निकाल रखा है जो बजट गेमर्स के लिए होती है। तो अगर तुम्हारा बजट भी जो था भाई इसके अराउंड है, तुम लोग टफ सीरीज को चेक कर सकते हो। बात करते हैं इस लैपटॉप की स्पेक्स की, तो यहाँ पे भी जो था भाई इंटेल का सीपीयू लगा हुआ है I five eleven four zero zero H, six core twelve thread, four point five gigahertz का टर्बो क्लॉक है। अब ये जो सीपीयू है भाई बिल्कुल ऊपर वाले सीपीयू की तरह है, सिर्फ थोड़ा बहुत जो है क्लॉकिंग का जो है डिफरेंस है। तो मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि तुम्हें बहुत अलग टाइम मतलब डिफरेंट एफपीएस देखने के लिए मिलेगा, लगभग जो होता है भाई तीन से चार एफपीएस का डिफरेंस जो है देखने के लिए मिलेगा। RTX 3050 जो है लगा हुआ है चार जीबी की वीडियो रैम और सेवेंटी फाइव वाट की जो है टीजीपी है। अब यहाँ पे जो ग्राफिक कार्ड है भाई वो बहुत अच्छा दे रखा है, सेवेंटी फाइव वाट की टीजीपी के साथ आता है। तो भाई अगर तुम लोग गेम्स को चलाओगे तो ये जो लैपटॉप है ना तुम्हें पहले वाले लैपटॉप से थोड़ा बेटर एफपीएस देगा, मतलब दस से पंद्रह एफपीएस का डिफरेंस आएगा।
सेवेंटी फाइव वॉट जो था भाई बहुत ज़्यादा होता है। और यहाँ पे एक और चीज़ भाई मक्स स्विच देखने के लिए मिलता है, तो भाई तुम लोग ईजिली जो था इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स या फिर तुम्हारा एन जो RTX 3050 है उसके अंदर जो था स्विचिंग कर सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से भाई कंफर्टेबल रहता है काफ़ी ज़्यादा। मतलब मैं भी जो होता है भाई मेरे लैपटॉप में मक्स स्विच जो होता है मैं भी कभी कभार स्विच करता हूँ तो भाई थोड़ा ठीक रहता है। बात करते हैं गाइस यहाँ पे रैम की, तो एट जीबी की जो है रैम देखने के लिए मिलती है और भाई एडिशनल रैम स्लॉट जो है दे रखा है, तो इन फ्यूचर अपग्रेड कर सकते हो। पाँच सौ बारह जीबी की M dot two S S D जो हमें देखने के लिए मिलती है, ten eighty P I P S one forty four hertz का रिफ्रेश रेट वाला पैनल है, तो भाई डिस्प्ले के मामले में ये लैपटॉप भी जो है बिल्कुल पहले वाले की तरह है। बात करते हैं विंडो की, तो विंडो इलेवन होम दे रखी है। बैटरी जो था भाई 90 वॉट आवर की जो था हमें देखने के लिए मिलती है। और एडिशनल फीचर्स में जो था भाई आर जी बी बैकलिट कीबोर्ड दे रखा है, गेम पास दे रखा है और एम एस ऑफिस भी जो था दे रखा है। अब यहाँ पे जो इस लैपटॉप की बैटरी है ना भाई वो बहुत ज़्यादा लंबी है। इनफैक्ट जितने भी लैपटॉप बताऊंगा ना उनमें सबसे लंबी बैटरी इसी की है। मतलब 90 वॉट आवर जो था भाई अराउंड तुम्हें पाँच घंटे तक का बैटरी बैकअप दे देगा। अगर तुम थोड़ा सा उसको ब्राइटनेस को थोड़ा कम करोगे तो भाई फाइव आवर्स तक का गेमिंग लैपटॉप से तुम्हें बैटरी बैकअप देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे जो था भाई एडिशनल चीज़ों में जो था गेम पास दे रखा है, तो भाई काफ़ी सारे जो गेम्स आते हैं गेम पास के ऊपर, जो एक्सबॉक्स का गेम पास है या फिर जो ईए का गेम पास है भाई उसके ऊपर जितने भी गेम्स आते हैं वो तुम्हें जो था देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पे जो था भाई हमें एम एस ऑफिस भी दे रखा है, तो अगर कोई बंदा भाई ऑफिशियल पर्पस के लिए लैपटॉप को लेना चाहता है उसके लिए भी जो था ले सकता है कि यहाँ पे एम एस ऑफिस जो था दे रखा है। तो भाई अगर तुम ऑफिस वॉफिस जाते हो, ठीक है, और तुम्हें गेम खेलने का मन करता है तो तुम लोग जो था भाई गेम भी खेल सकते हो, अपना ऑफिस का काम भी जो था कर सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं हमारे थर्ड लैपटॉप की, और जो थर्ड लैपटॉप है यार वो भी MSI की तरफ से आता है, MSI GF sixty three thin। अब देखो नाम के अंदर जो था कंफ्यूज मत होना, ये नाम जो होता है ना काफ़ी हद तक मतलब जो MSI के लैपटॉप होते हैं ना जो इस बजट के अंदर आते हैं उनके नाम थोड़े सेम रहते हैं, पर अंदर की जो स्पेक्स होती हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। तो ये वाला जो लैपटॉप है भाई इसका प्राइसिंग जो होता है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है, अमेजोन पे जो था तुम्हें देखने के लिए मिल जाएगा। और बात करते हैं गाइस यहाँ पे CPU की, तो यहाँ पे भाई आई सेवन देखने के लिए मिलता है, I seven eleven eight zero zero H, eight core sixteen thread, four point six gigahertz का टर्बो क्लॉक। अब देखो गाइस ये जो लैपटॉप है मोस्ट पावरफुल लैपटॉप है, क्योंकि यहाँ पे जो CPU है भाई उसके अंदर एट कोर सिक्सटीन थ्रेड है। तो अगर मान के चलो भाई तुम लोग फोर के लेवल की एडिटिंग करने वाले हो या फिर भाई मल्टीपल मल्टीटास्किंग करने वाले हो, और तुम जो होता है भाई काफ़ी क्रोम टैब्स खोल कर रखोगे, गेम भी चल रहा होगा, स्ट्रीम भी चल रही होगी, एम एस ऑफिस भी चल रहा होगा, मतलब ये मान के चलो तुम बहुत हैवी वर्कलोड करने वाले हो, बहुत लोड डालने वाले हो ना, तो इस लैपटॉप के साथ जो है जा सकते हो, क्योंकि भाई यहाँ पे एट कोर सिक्सटीन थ्रेड है। और ये मतलब आई सेवन की बात नहीं होती है, यहाँ पे मेन बात होती है भाई थ्रेड की। यहाँ पे सिक्सटीन थ्रेड है जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है किसी भी काम के लिए। अगर तुम इसको यूज़ करोगे ना तो भाई तुम्हें बटर स्मूथ जैसा जो होता है एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलेगा। तो RTX लगा हुआ है भाई, RTX 3050 45 वाट की TGP है, जो पहले वाला पहले वाले लैपटॉप में ग्राफिक कार्ड था वही सेम ग्राफिक कार्ड है यहाँ पे भी, तो बताने वाली कोई चीज़ नहीं है। रैम की बात करूँ भाई एट जी बी की D D R four RAM है, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़, और अपग्रेडेबल जो होता है भाई सिक्सटी फोर जी बी तक मतलब अपग्रेड हो सकती है।
पाँच सौ बारह G B M dot two S S D है, ten eighty P one forty four hertz I P S level की डिस्प्ले है, विंडो इलेवन होम जो था हमें देखने के लिए मिलती है, चार घंटे प्लस का बैटरी बैकअप है और भाई वही सेम रेड बैकलिट कीबोर्ड देखने के लिए मिलता है। तो जो हमारा पहले वाला लैपटॉप है ना, बिल्कुल सिमिलर लैपटॉप है उसके, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे प्रोसेसर का जो था डिफरेंस है। तो भाई अगर तुम्हें अच्छा प्रोसेसर चाहिए तो भाई तुम तीसरा लैपटॉप को जो था जरूर से चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों जिस तरह से तीसरा लैपटॉप जो था मोस्ट पावरफुल सीपीयू लैपटॉप था ना, उसी तरह से जो था भाई चौथा लैपटॉप जो है मोस्ट पावरफुल ग्राफिक कार्ड वाला लैपटॉप है। मतलब ये जो ग्राफिक कार्ड है ना, है तो थर्टी फिफ्टी, पर जो टीजीपी है भाई बहुत ज़्यादा हायर है, ठीक है। तो भाई अगर तुम साठ हज़ार के अंदर मोस्ट पावरफुल गेमिंग लैपटॉप चाहिए ना, मतलब सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के मामले में जो था भाई बिल्कुल टॉप ऑफ द क्लास होना चाहिए, टॉप नॉच होना चाहिए, तो चौथा लैपटॉप जो था भाई तुम्हारी चॉइस होने वाला है। अब ये लैपटॉप आता है भाई लेनोवो की तरफ से, Lenovo IdeaPad Gaming three। Pricing जो था भाई इसकी भी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है, अमेजोन पे देखने के लिए मिलेगा। बात करते हैं यहाँ पे इसकी स्पेक्स की, तो सबसे पहली चीज़ भाई सीपीयू को लेके आए, तो यहाँ पे जो सीपीयू लगा हुआ है भाई वो मैं यूज़ कर रहा हूँ मेरे पर्सनल एचपी वाले लैपटॉप में। राइजन फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच जो होता है देखने के लिए मिलता है, सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड है। और मैं भाई इस सीपीयू को यूज़ कर रहा हूँ, लिटरली बता रहा हूँ भाई अभी तक के जितने भी गेम्स हैं ना, मैंने राइट now इस पर भी असासन क्रीड मिराज चलाया था कुछ एक दो दिन पहले, ठीक है, जो बिल्कुल रिसेंटली आया है, ठीक है भाई। गेमिंग के मामले में बहुत ज़्यादा अच्छा है। इनफैक्ट भाई मैं इसके ऊपर कभी कभार प्रीमियर प्रो में जो था भाई फोर के वीडियो भी मैंने एडिट करी है एक घंटे की, ठीक है, उसे एक्सपोर्ट होने में भाई चालीस पचास मिनट लगे थे। पर अगर तुम प्राइस के अकॉर्डिंग देखोगे ना तो भाई ये सीपीयू जो है बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस जो है डिलीवर करके देता है। बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की, तो भाई आर टी एक्स लगा हुआ है थर्टी फिफ्टी, एटी फाइव what की जो है टी जी पी है। अब एक इंपॉर्टेंट जो अभी सजेशन देना चाहता हूँ हर बंदे को, जब भी गेमिंग करो ना भाई चार्जिंग में लगाए गेमिंग करो, क्योंकि भाई डायनामिक बूस्ट होता है हमें देखने के लिए मिलता है। अब वैसे ही ग्राफिक कार्ड जो है भाई सेवेंटी what पे चलेगा, पर जब तुम चार्जिंग लगाओगे ना, मतलब चार्जर के अंदर जब इसे लगा दोगे लैपटॉप को, तो 85 वॉट तक जो था भाई बूस्ट हो जाएगा। तो भाई तुम्हें डायनामिक बूस्ट होता है देखने के लिए मिलता है। तो अराउंड 85 वॉट तक की टीजीपी वाला 3050 है, जो पहले वाले जितने 3050 बताया ना उनसे जो था भाई 15% ज़्यादा पावरफुल है। बात करते हैं गाइस यहाँ पर रैम की, एट जी बी की रैम है जो सोलह जी बी के ऊपर अपग्रेडेबल है। भाई रैम को जो था ना सोलह जी बी के ऊपर अपग्रेड कर लेना, मैं सच बता रहा हूँ भाई ए एम डी के जितने भी सी पी यूज़ हैं ना उनमें बहुत फ़ायदा देखने के लिए मिलेगा। मतलब मैं भी जब एट जी बी रैम पे यूज़ कर रहा था ना तो भाई थोड़े लैग्स हो रहे थे, मतलब एडिटिंग करते टाइम थोड़े लैग्स हो रहे थे, पर जैसे ही मैंने सोलह जी बी कर ली ना उसके बाद जो था भाई सिंगल लैग भी जो था मेरे को देखने के लिए जो था नहीं मिलता है। और बात करते हैं यार यहाँ पे एस एस डी की, पाँच सौ बारह जी बी की M dot two S S D है, ten eighty P full H D I P S display, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट है, विंडो इलेवन दे रखी है, एम एस ऑफिस भी देखने के लिए मिलता है, ऑफिशियल पर्पस के लिए तो बहुत बढ़िया है। बैटरी जो था भाई चार घंटे की बैटरी बैकअप जो था हमें देखने के लिए मिलेगा। और एडिशन फीचर्स की बात करो तो भाई बैकलिट कीबोर्ड दे रखा है और थ्री मंथ का एक्सबॉक्स गेम पास दे रखा है। तो थ्री मंथ तक जो था भाई तुम जितने भी एक्सबॉक्स के एक्सबॉक्स गेम पास के ऊपर गेम्स हैं उन सबको जो था खेल सकते हो, चाहे आर डी आर टू हो, स्पाइडर नहीं, स्पाइडरमैन तो नहीं आया अभी, स्पाइडरमैन तो सिर्फ पी एस फाइव के ऊपर अवेलेबल है भाई।
वो तो दिक्कत वाली चीज़ है। तो यहाँ पे समझ रहे हो ना, जितने भी नए नए गेम्स आते हैं ना जो एक्सबॉक्स के ऊपर अवेलेबल हैं, वो सारे के सारे जो था भाई तुम्हें तीन महीने तक जो था फ्री देखने के लिए मिलेंगे इस लैपटॉप के साथ, ठीक है। तो भाई जरूर से चेकआउट कर सकते हो। तो गाइस यार ये थे हमारे best gaming laptop under 60,000, वो भी 2024 के अंदर, ठीक है भाई। तुम्हें कोई और सी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। आज के टाइम में जो होता है 2024 में best gaming laptop under 60,000 भी यही चल रहे हैं। और जिस तरह अगर ये अपडेट होंगे तो भाई इसके ऊपर एक और नई वीडियो आ जाएगी जैसे हर बार आती है, ठीक है। तो वीडियो को यहाँ तक देख लेता है और बड़ा सा लाइक कर देना, चैनल पहली बार तो सब्सक्राइब करना है। इस तरह के लैपटॉप कंटेंट के लिए मिलता हूँ और नई वीडियो में।